रिच डैड, पूर डैड दी पुस्तक दा छेमा दियाए दा अगला पाग मैंनू आम करके पुछेया जान दा है मैं निम्बू आनू के में करोडांच बदलिया है निजी तोर ते मैं व्यक्ति गत निवेश दियां कई होर मिसालां दें चिजगदां मैं इसलिए चिजगदां क्योंकि मैंनू डा रहा है कि मैंनू बड़ बोला जा अपनी शेकी मारनवाडा किया जाएगा यह मेरा इरादा नहीं है मैं सिर्फ इसलिए मिसाल देना ताकि उदे अंकां ते मियाद नाल सचियां ते सोखियां कटना वानू दस्या जा सके मैं मिसाल इसलिए देना कि तो दस्यां के सोख है यहूर भी ज्यादा सोख है यह तुसी फाइनेंशल बुद्धी दे चार सितंबा दे जानकार हो निजी तोर दे मैं फाइनेंशल वदे ले दो मुक्सादना दा इस्तेमाल करदा रियल एस्तेट ते चोटे स्टोक्स मैं रियल एस्तेट नू अपनी नीव आंग इस्तेमाल करदा हर दिन मेरी प्रॉपटिस कैश फ्लो प्रदान कर दिया ते उना दा मुल वद्धा जान्दtail चोटी पुंजी दे स्टॉक्स नू तेजवाद्धे देली इस्तेमाल कीता जान्दे मैं अपने वल्लों कीती गई हर चीज दी सिफारश नहीं करदा उदारन केवल उदारन लेई ही हैं जे मौका बहुत जटने लेई ते मैं निवेश नू नहीं समझ पौनदा तमें निवेश नहीं करदा पैसियां दे बारे निरने लेण लेई सानू केवल सदारन गणे ते सदारन बुद्धी दी लोड है उदारन दा इस्तेमाल हेठा दिते गए पंज कारना करके कीता जान्द है पहला लोका नू ज्यादा सिखन लेई प्रेरत करन लेई दुझा लोकान वे दस्तन लेई के नीव मजबूत है ते पैसे यंदा मेल बनोना सोख है तीसरा ए दस्तन लेई के कोई वी टेर सारा पैसा बना सकता है चोथा ए दिखान लेई के तो अड़े मंतवानों हासल करन दे क्रोडां तरीके है ते पैसे पैसे दस्तन लेई ये कोई रोकेट वी ग्यान नहीं है 1999 मैं ओरेगान दे पोर्ट लेंड दी खूबसूरत जगा ते जोगिंग करया करना सी एक उपनगर सी जिते चोटी-चोटी कार बने सी ये चोटे ते सुन्दर सी स्टाक मार्केट क्रेश होया थे अर्थविवस्ताच मन्दी इसी एक सड़क थे मैं एक काउँ हान दा बोर्ट देखे ये उते काफी समय तू लग्या सी इपुराणा दिखगे या सी एक दिन उनना दे कर जॉगिंग करते समय मेरी मुलागाते मालक नल होगी जो कि बहुत परेशान देख रहे हैं सी मैं पुछा है तुसी अपने कारदी की कीमत लाई है मालक को में है उन्हें बड़ी फिक्की मुस्क्राट नल किया तुसी कीमत लालो एक साल तो ज्यादा समय तो वका हूँ है ते हुन तक कोई भी इनू देखन तक नी आया मैं अनू देखना चाना मैं किया ते अद्दे कांटे बाद मैं अनू वी हजार डॉलर्स खरीद लिया जड़ी उसको लो मंगी गए कीमत तो बहुत काट सी ए दो बेडरूम दा छोटा जा सुन्दर कार सी जड़ी आँ खिड़ किया ते जिंजर ब्रेड ट्रेम सी ए उनी सो तीज बने आ सी ते दा रंग हलका नीला सी अंदर एक सुन्दर चटानी फायर प्लेस ते छोटे-छोटे दो बेडरूम सान एक किराय ते देन लिका दर्शकार सी मैं मालक नूँ पंताली हजार डॉलर दे कारवास ते पंज हजार डॉलर नगत दिते जिदी असल कीमत पैंट हजार डॉलर होईगी पर दिक्कत सिर्फ एन नी सी के नूँ कोई खरीदरा नी सी चांगा मालक ने एक हफ्ते चे नूँ खाली कार देता ते उये तो पिछा चुडा के खोश होया मेरा पहला के रायदार हो थे आगया जड़ा एक स्थानी कॉलेज परफेसर सी मार्ट गेज खर्चते मैनेजमेंट फीस्ट कॉन तो बाद हर मीने दियां तच मेरी जेब अंदर चाड़ी डालर होंदे सान जो कोई बहुत वड़ी रकम नहीं सी एक साल बाद ओरेगां दा रियल एस्टेट बजार मंदी तो उबर गया ते वदन लगा कैलिफोर्निया दे निवेशकां कोल अपने रियल एस्टेट मार्केट दी तेजी दा बहुत सारा पैसा से उन्हों उत्तर दिशा चाके ओरेगां दे विशेंग टंच खरीदारी कार रहे सन मैं इस छोटे जेकार नूँ कैलिफोर्निया तो आई एक नौजवान जोडे नूँ 95,000 डॉलर च वेच देता जिना नूँ ए बहुत सस्ता सोदान लागरेया से ए सोदेच मैनू तकरीबन 40,000 डॉलर दा कैपिटल गेन हुया जिड़ा मैं 2000 कती दे टेक्स विहीन एक्स्चेंच रख देते ते मैं अपने पैसे नूँ लाके कोई वड़ी प्रॉपर्टी करी दन चल पया एक मीने च मैनू बिवर्टन ओरेगंच इंटेल प्लांट देको लेक 12 योनेट दा अपार्टमेंट मिल गया उदे मालक जर्मनी चलेंदे सी ते उनानो ये दी कीमत दा अंदाजा ही नहीं सी ते एक वर फिर उए ना कड़ो पिछा चुड़ाना चांदे सी ते मैं 455,000 डॉलर दी इमारत दे लई 275,000 डॉलर देन दी पेशकर्ष केती उथ 300,000 डॉलर दे मन गे मैं इसनू खरीद लिया ते इनानो दो साल तक अपने कोल रखे फिर उसे 1000 कती एक्स्टेंज पर केरिया दा फादा चुक दे हुए मैं इसे मारत नू 495,000 डॉलर दे वेट देता ते एरिजोना फिनिक्स विच एक ती योनिट दा अपार्टमेंट खरीद लिया जदों तक सी फिनिक्स चले गए सी सानू उंज भी इनानो वेचनाई सी पहला जेडा हाल ओरेगन दे बजार चसी उवी मंदी दा महाल फिनिक्स रियल एस्टेट मार्केट च दिखन्नों मिलिया फिनिक्स्ट ती योनिट दी अपार्टमेंट इमारत दी कीमत 845,000 डॉलर सी जिस्ट उन 25,000 डाउन पेमेंट सी ती योनिटा तो आणवला कैश फिलो 5000 डॉलर हर मीनेतो कुछ ज्यादा सी एरिजोना दा बजार्वी वदन लगा ते 1996 इक कोलो रेडो दे निवेशक ने सानू उस प्रॉपर्टी देले 12 लख डॉलर देन दी पेशकाश रखे मेरी पतनी ते मैं वेच्चन ते विचार कार रहे सी पर असी ये देखन दा इंतजार कीता कि की कॉंग्रेस कैपिटल गेन कानूनाच परिवर्तन करेगी जो परिवर्तन कर दिया तो प्रॉपर्टी दी कीमत 15-20% तक बज जाएगी ये तो लवा हर मेने 5000 डॉलर मिल दे रहना चंगा लगदा सी ए सुधारंच मुद्देदी गाले सी के किमें एक छोटी जी रकम एक बड़ी रकम चे बदली जा सकती है इक वर फेर में कैना चोना केदे लई फाइनेंशल स्टेटमेंट्स निवेश दी रणनीती बजार दी समठ दे कनूनादी जानकारी होना लोडेंदा है जे लोग इन विशेयां देपारी जानकारी नहीं रख़दे तस्पष्ट तौर्तियों स्टांडर्ड सलाद आप पालन करनगे जेडी केन दिये कि सुरख्यत खेड़ खेड़नां चाईद है, सुरख्यत निवेशांच पैसा लोनां चाईद है, सुरख्यत निवेशांच पैसा लोनां चाईद है, सुरख्यत निवेशा नाल समस्याई है, आम करके बहुत कार मुनाफ़ा दिन दिया है, इना नुए इनना सुरख्यत बना द तकनते नीती समयधारी दीवी हैं। तकनते नीती समयधारी दीवी हैं। मेरे कुछ दोस्त होने भी सुरकेत खेड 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 रही हैं। ति अपने प्रफेश्रेंच करडी मेनत कार रही हैं। पर उना दी फैनेंशल बुद्धी विक्सत नहीं हो पाई। इधे विक्सत होंच बड़ा समा लगद है। मेरी कुल जमा फिलोसफी ति अपने संपती वाले कॉलम्च बीज बौना। ये मेरा फार्मूल है। मैनू छोटे फैमाने तो शुरू करदां, बीज बो देनना। ति कुछ बीज पुंगर पहन दे हैं, कुछ नहीं। साड़े रियल एस्टेट कॉर्परेशन दे साड़े कोल कुरोडान डॉलर दी प्रापरटी है। इसाड़ आपना R.E.I.T. यानि रियल एस्टेट इन्विस्टमेंट ट्रस्ट है। उनमें तो अनू एक पते दी गाल दसना चाना। इना कुरोडान चो कई प्रापरटीज तो पंजज़ार तो दसज़ार डॉलर दे में वेश्ट शुरू हुएं। नगद पैसे नल खरीदियां गई हैं। ए प्रापरटीज खुश किस्मती नल तेजी नल वद्दे बजार ज्यादा कीमती हो गई हैं। ते टेक्स तो मुक्त रहन दे हुए इनानों खरीदिया ते वेचिया गया सी। इस तरहां कई सालां तक कीता गया सी। साड़ा एक स्टॉक पॉर्टफॉल यू वी है। जिन्नू मैं ते मेरी पतनी साड़ा परसनल म्यूचल फंड केने हैं। साड़े कुछ दोस्त साड़े वर गे इन्वेश का दे नाली बिजनस कर दिया है। जिना दे कोल हर मीने इन्वेश करन दे ले कोई हूरता नहुंद है। असी ज्यादा तर खत्रे चुकन वलियां प्राइवेट कंपनियां दे शेयर खरीदियां। जिडियां के अमरीका जां कैनेडा चे स्टॉक एक्स्टेंज दे परचलत होन जा रही है। पैसा किन्नी तेजी नल वद्दा है दा उदारने इस तरह देखो। असी कंपनी दे परचलत होन तो पहलना 25 सेंट प्रती शेयर दी दर्दिक लख शेयर करी दे। छे मिन्या बाद जदो कंपनी शेयर बजार चे दर्ज हो गई। उदे शेयर दे पाद 2 डॉलर प्रती शेयर हो गई। जेकर कंपनी दा प्रबंदन चंगया तके इमतावधियां जान गिया। स्टॉक वी डॉलर प्रती शेयर जाए इस तो भी ज्यादा होएगा। यह हो जए भी कई साल रहे है जदों के साड़े 25,000 डॉलर एक साल तो भी काट समय अंदर 10,000,000 डॉलर बन गई। यह जुआ नहीं है। जे तुसी जान दे हो तुसी की कार रहे हो। यह जुआ है जे कर तुसी सौदेच अपना पैसा सोट रहे हो। ते रबकुणों सफल होंली दुआ कार रहे है। तो अनु अपने तकनीकी ग्यान बुद्धी ते खेड़ दे प्रती प्रेम दी लोड होईगी के खत्रे काट तो काट रहे हैं। उन्ज खत्रे ता हुंदी है। यह फैनेंशल बुद्धी हुंदी है जिस नल तु अड़ी सफल ता दी अफसर्वाज जन दी है। इसे कारण जड़ी चीज एक आदमी ली खत्रे आनाल परी हुंदी है। दुझे आदमी वास्ते उन्नी जोखम परी नी हुंदी। इही ओ बुद्धी कारण है जिस कारण में लोका नू लगातार प्रेरत करदां के स्टॉक, रियल एस्टेट जान दुझे बजारां चे मैं इस खेड नू उनी सो उनासी तो खेड रही है। मैं इस नाल बड़े तजर्बी हासल कीती है। पर जे तुसी दुबारा पड़ोंगे। इस तरा देने वेश ज्यादा तर लोकां ली खत्रे आनल परे क्यों हुंदी है। ता तुसी अपनी जिंदगी नू इक वक्रे ट आनल निर्दारत कर सकोगे। जिस वेच पचीहजार डॉलर तो एक साल अंदर दस लाक डॉलर बनोना तो डेली काट जोखंबड़ा हुएगा। जबे पहला क्या जा चुक है। मैं जो कुछ लिखे हैं मैं तनू उसी तरह करन दी सिलाह नहीं दिनदा। मैं किवल तनू यह समझाना चाना कि इस सौक खाते संभव है। गले नहीं जही है कि आस्ता आदमी वास्ते एक लाक डॉलर तो ज्यादा दी। सालाना आंदन चंगी हुंदी है। इन्हों हासल करना जज़ ज्यादा मिनत भी नहीं लग दी। बजार के हुजए है तुसी किने समार्ट हो इस ग आम कर सकते हो जा चाड़ सकते हो ति सरकारी टेक्स सिस्टम नो अपनी विरोत्ता दी बजाए अपने समर्थन भी चुई इस्तेमाल कर सकते हुजए है। जे मैंनों स्टॉक मार्केट खासा मुनाफ़ा होंद है तो मैं मुनाफ़े ते कैपिटल गेन टेक्स देना, बजी रकमनों रियल एस्टेट चला देना, ता जो मेरी समती दिनी होर ज्यादा मजबूत हो जाए। रियल एस्टेट उते गल होर। मैं सारी दुनियां को मेयां ते मैं हर थां ते निवेश करना सिखाया है। हर शेर चे मैंनों इस सुनननों मिलिया है कि रियल एस्टेट नू सस्ते च नहीं गरी दिया जा सकता है। यह मेरा तजर्बा नहीं है। निव याक या टोकियोच जाँ शेर तो थोड़ी दूर ते हो जे शांदार मौके हैं जिना नू जयादा तर लोकाने नजर अंदाज कर देता है। सिंगापुर्च जिती होने रियल एस्टेट दियां के इंता बहुत ज्यादा चल रहे हैं। यह जियां कई प्रापर्टी जहन ज़ेडियां चंद मिन्टां दी ड्राइविंग दी दूरी दियां। इसलिए ज़दों भी मैं किसी नू एक हैंदे सुनदा तुसी एथे इस तरह नहीं कर सकते। तै मैं उन्हानू याद दिलोना है कि शायद तो आनू एक हैंणा चाहिदा हैं मैं नहीं जानदा कि एथे इस तरह के मैं कीता जा सकते। महान अवसर तो अड़ी आखा नहीं देख सकती हैं उन्हानु तोड़ी दिमाग दर्द दिख्या जा सकते हैं ज्यादा तर लोग सिर्फ एसली अमीर नहीं बन पोंदे क्योंकि उन्हानु ये जानन लई फाइनेंशियल ट्रेनिंग ही नहीं मिली हुंदी क्यों अपने सामने पैय अवसरानु देख सकनती होनानु पहचानानु मैनू आम करके पुछे जान्दा है मैं शुरू आत के में करां पिशली अदि आये च मैं आर्थिक स्तंतरता दी राती चलन वाले दस कदमांदाव लेक कीता सी पर याद रखो तो अनू मजा होना चाहिद है एके वले खेड है कई वरे तो उसी जित जान्दी हो कई वरे तो अनू सिर्फ तजर्बे मिल दे है पर हमेशा अनांद लोओ ज्यादा तर लोकी कदे नी जित पहुंदे क्योंकि अनू हार दा डर लगया रहन दे एसलिए मैंनो स्कूल मुर्खता पूरन लगता है स्कूल चैसी सिख दे आंके गलतियां माडियां होंदी है उना कारण सानू सजा भी दिती जान दी है पर जे असी इनसाना दी सिखन दी पर किरयाते नजर सानी करिये तो आसी पावांगी कि इंसान गल्तियां करके ही सिख दै आसी डिग डिग के ही चलना सिख पौने है जे आसी कदे न डिगी है तासी कदे चल भी नहीं पावांगे इही मोट साइकल चलाण दे बारे भी सही है मेरे गोड़ेयां ते हुने भी साट दे निशान है पर मैं आज बिना सोचे हुए है मोट साइकल चला सकता है इही अमीर बनन दे बारे भी है बदकिस्मती नाल ज्यादा तर लोकां दा अमीर ना बन पौन दा मुख कारण भी ही है वो हारन तो डर दे है जितन वाले हारन तो नी डर दे पर हारन वाले डर दे है सफलता दी पर के रियादा एक पाग असफलता भी है जड़े लोक असफलता तो बच दे है मैं पैसे कमान नूँ टैनिस खेड़न वांग बन दा मैं मेनत नाल खेड़ दां गलतियां करदां गलतियां नू सुदार दां ते ज्यादा गल्तियां करता हैं, सुधार्दा, इस तरह मेरी खेड सुधर जन्दी है, जै मैं खेड रूम हार जाना तो मैं नेट दे को जाके, अपने विरोधियां नल हाथ मलोना, मुस्करोना कहना, अगले से निचरवार फिर मिलागे, निवेशक दो परकार दे हुन दिया पहला, सारे वाम जे निवेशक हुन दिया, जड़े के एक पैकेज विच निवेश करते हैं, वो रिटेल आउटलेट फोन करते हैं, जमें एक रियल एस्टेट कंपनी, जा स्टॉक ब्रोकर या फाइनेंशल प्लानर नू तो फिर कुछ खरीद दिया है, एक म्यूचल फंड आरी, आईटी स्टॉक जब बांड हो सकता है, ये निवेश दा है कि चंगा साफ सुत्रा ती सौखा तरीक है, दूसरी तरह दे निवेशक, ओ हुन दिया है, जड़े निवेशानू बणा हों दिया है, इस तरह दे निवेशक काम तौरते सौध्यानू अनू असेंबल कर दि जिस तरह कंप्यूटर इंजनियर कंप्यूटर दे पुर्जियानू असेंबल कर दे है, मैं ये तनी जानदा कि कंप्यूटर दे पुर्जियानू के में असेंबल कीता जानदा है, पर ये जानदा कि आर्थिक मौकियान दे पुर्जियानू के में असेंबल कीता जानदा है, जा मैं हो ज़े लोकानू जानदा जो इंज कार सकते हैं। जा मैं हो जा मैं हो ज़े लोकानू जानदा जो इंज कार सकते हैं। खाली जमीन दे टुकड़े वी सी, उन्हें सारा कुछ कंपनीच जाके पता कर लिया, कार करीद दन तो बाद उन्हें उसनू तोड़ देता, उन्हां पांज पलाटानू बिल्डर नू वेच देता, इस तरहां सोधे चोनू अपने मुढले निवेशतों तेन गुणा ज्याद रकम मिले, उन्हें दो मीने अदे कम 75,000 डॉलर कमा ले, यह बहुत ज्यादा रकम था नहीं है, पर एक अड़तू का अड़तन खान अलोता ज्यादा ही है, दूसरा, पैसा के में जुटाया जाए, औस ता आदमी बैंक जाना है, पर इस दुझे के समदे निवेशिक नू पत दे जा सकते है, कार खरीदना महत्ता पूरण नहीं है, पैसे ही कतर करना बड़ मुली कला है, आम करके मैं लोकान वे केंदे सुने हैं कि बैंक मैंनू कर्ज नहीं दे रहा, जब मेरे कुले नू खरीदन दे ली, पैसे नहीं है, जै तुसी दुझी किसम दे निवेशिक बढ कर सकते हो, तो तुसी एहोजे लोकान तो मिला अगे होंगे, जिना ने नम हारता नू नहीं सिख्या, एहोजे कई मौके आए, जब मैं कार स्टॉक जाए, अपार्टमेंट बिल्डिंग नू खरीद दिया, जब के मेरे कुल बैंक चीक पाई भी नहीं से, मैं एक अपार्ट सिक एधी असले केमत भी लाख डॉलर से, मैं इनने पैसे अनू कदे ने जूटाया, एधी बजाए, जिस व्यक्ती ने मैंनो एक लाख डॉलर देते सी, उन्हें मैंनो पंजाफ़जार डॉलर होर देते, ताकि यो मेरी थांती आ जाए, इन जो मेरी थांती आ गया थे, मैं उस न्योवेश तो बार निकल गया. मैंनो एक वार फिर मैं कहना चोना, तुस्य की खरीद देो यह महत्तपूराण नहीं है, महत्तपूराण है, कि तुस्य किन नहाँ जान दियो? न्यवेश करना खरीदा नहीं है, एक ज्ञान है. तीसरा, किस तरह रहाँ समार्ट लोगां कि तो अड़ासला कार समयधार हो वे सिखन देले बहुत कोज आए इदे इनाम भी बहुत कीमती हो सकते है जे तुसी इना महारता नुँ नहीं सिखना चांदे तो अनु पहली के समदान वेशिक पणन दी सिला दिती जान दी है तुसी जो कुछ जान दे हो ही तो अड़ा सब तो बटा खत्र है, खत्रा जोके हमेशा रहन दे, इसलिए न तो बचंदी बजाई इनानु विवस्थित या मैनेज करना सिखना चाहिए, तानुबाद